नमस्तर दे स्ट्वेंट्स, वेलकम टॉ आल, स्वागत है आप सभी का PT News Affairs में Daily Current Affairs, News Analysis आप सभी के सामने हैं, Session No. 190 चल रहा है आज का जो हमारा टॉपिक है, वो टॉपिक है Article 244 Clause A क्या है, इस आर्टिकल में जानेंगे, पॉलिटी से रिलेटीड एट टॉपिक है, Indian polity, Indian constitution, judgments and cases कुछ थोड़ी geographical parameters पे बातचीत रहेगी, मैंस paper के अगर बात करूँ तो GS paper 2 में इसका relevant सबसे ज़ादा रहता है ये वो आर्टिकल था, Indian express के explained में छपा हुआ आर्टिकल 244 A, its relevance for Assam Hill tribes and the politics बंगाज में भी चुनाओ है, थोड़ा थोड़ा हिसा Assam को भी affect करता है तो इससे देखते वे, ये कुछ आपके screen पे दिख रहा होगा आपको पूरी तरीके से full screen करके देखेगा, landscape mode में देखेगा और copy pen साथ में लेके बैठेगा, पूरा gist मैंने आपके लिए निकाल के रख दिया है अब एके करके सभी बिंदू को देखते हैं, हमारा पहला point है Demand for an autonomous state within Assam has been raised by some section of society in Assam under the provision of Article 244A of the Constitution तो Article 244 के भाग कर में सवीधान के autonomous state की बात की जा रही है जो Assam के अंदर ही बनाय जाएगा और ये कुछ society वहां की जो है वो raise कर रही है कौन है ये society क्या है तो basically 1950 में ऐसे आवाजें उठी थी उस वक्त के कुछ जो tribal people के कुछ section थे तब Assam undivided था मेगाले भी उसमें included था और भी बहुत कुछ थे तो उस वक्त के जो tribal people के कुछ section थे उन्होंने demand उठाए कि full statehood हमें दिया जाए autonomous region हमें दिया जाए autonomy एक तरीके की हमें दी जाए बहुत सारे agitations और धिरे-धिरे मतलब काफी तरीके के विरोध और protest के बाद मेगाले को 1972 में statehood दे दी गई ये ध्यान रखेगा मेगाले गेन his statehood in 1972 अब council tribal section के लोग थे तो leaders of Carby Anglong and North Catcher Hills वहां के मतलब ये जगहों के नाम है तो Carby Anglong के नेता साथी साथ North Catcher Hills के जो नेता थे वो भी इस moment का पार्ट थे बाद में जाके धिरे-धिरे 1980 का दशक जब आया तो ये लोग पूरी तरीके से एक insurgency separatist group बन गए यानि Carby Anglong इन जगहों से कुछ लोग पूरी तरीके से insurgent और पूरी तरीके से separatist बन गए और वो एक ही demand करते थे दिनलाथ की give us autonomy, give us autonomy give us autonomy इस तरीके से अब इसमें जो धारा, जो अनुछेद article 244 का जो भाग है clause A है वो कहता है it allows for creation of an autonomous state within Assam in certain tribal areas अब ये तो भाई, सविधान में ही लिखा गया है तो मतलब वो जो मांग रहे हैं, वो गलत नहीं मांग रहे है right, सविधान में ही बुला गया है कि आप एक autonomous Assam के अंदर ही बना सकते हो for some tribal people of areas it also allow creation of local legislature भी आप create कर सकते हो council of ministers भी create कर सकते हो या दोनों create कर सकते हो for carrying out the local administration तो वहाँ के जो local administration को carry out करना है उसको ले के भी right, एक में local administration से नहीं आपको यहाँ पे खतरनाक और कमाल की बात बताता हूँ फिल्कुल ध्यान से सुनियेगा आप में से सभी लोग जानते है आपसफा आपसफाल लगा रहता है नागल लेंड में लगा हुआ है इन जगों पे जो मतलब boundary line areas होते है वहाँ पे आपसफाल लगा रहता है वहाँ की जो मतलब रहने की स्थेति है बहुत ही खतरनाक रहती है एक तरफ terrorist का attack एक तरफ फिर ये police security personal अब benefit of doubt का मतलब फायदा उठाते हुए कहीं भी किसी को भी पकड़ लिया जाता है किसी भी तरीके सवन पे अत्या चार जाते है और इसमें यह होता है कि मासूम लोग भी पिसते हैं और जो मतलब जो सही तरीके से जो accused हैं या जो करने वाले हैं इस तरीके की हिंसा को फैलाने वाले हैं वो लोग भी पकड़े जाते हैं दोनों तरीके की बाते इसमें रहती हैं तो आपस्फा में क्या होता है कि जहां आपस्फा लगता है तो जैसे मान लीजी ये एक एरिया है तो ये सेरी का पहला एक local administration होगा ना अब आपस्फा लग गया आपस्फा ने सब कुछ इसमें take over कर लिया अब जब आपस्फा हट गया वहां से तो दुबारा local administration को आना पड़ेगा और जब दुबारा local administration आती नो तो काम नहीं कर पाती है ये बहुत ही मतलब एक विशह है एक debatable issue है कि वापस आपस्फा हटने के बाद जब local administration के हाथ में फिर से powers दी जाती है कि आप अब ये region समभालिए आप ये area समभालिए तो वो लोग क्या करते हैं वो लोग इसको समभाल नहीं पाते हैं वो सब भूल जाते हैं भूल चुकि होते हैं आर्मी वाले के अंडर था और आर्मी वाले अपने तरीके से अलग तरीके से इसको चलाते थे हमारा जो civil वाला तरीका है वो different है तो हम इसे कैसे हम इसे cope up करें बैलेंस कैसे कर पाएं तो इसलिए वो कहते हैं कि भाईया तुम ही रखो तुम आपस्वा लगा के रखो तुम ही लोग इसको चलाओ हम नहीं चला सकते हैं तो इस तरीके तक की बाते होती हैं तो local administration से मुझे याद आया तो मैंने सुचा आपके साथ क्यों नहीं ये share कर लिया जाए added by 22nd amendment act 1969 क्या added किया था article 244 clause A it gives more autonomous powers to tribal areas as compared to six schedule अब छटे schedule में भी tribal area को autonomous powers देने की बात की गई है खासकर चार स्टेटों में कौन कौन से हैं वो चार स्टेट amtm यानि की Assam, Meghalia, Tripura, Miserum इसको याद रखने का तरीका amtm तो वो भी छटा schedule भी जो है आपके autonomous powers देने की बात करता है tribal areas को और Article 244 clause A भी करता है तो किसका ज़्यादा powerful है मतलब कौन ज़्यादा ज़्यादा power दे रहा है तो Article 244 A ज़्यादा power दे रहा है ये ध्यान रखेगा ये आ सकता है 244 A gives more power than 6th schedule अब in autonomous councils under 6th schedule they don't have jurisdiction law and order तो इनकी power कहा कम हो गई क्योंकि जो 6th schedule है उसमें उनके पास law and order का jurisdiction है ही नहीं autonomous councils के अंदर में च्छटा schedule के चार्ट स्टेट के बारे में बात करता है ये मैंने आपको बता दिया है और साथी साथ इसमें Article 244 clause 2 245 clause 1 इनके भी provisions से इसमें शाबिल है अब Assam के कुछ districts है Hill districts कौन-कौन से है जैसे दीमा हसाव कार्भी आंगलोंग एंड वेस्ट कार्भी BTR यानि बोर्डर टेरिटोरियल रिजन ये सब के सब इस provision में आते हैं ध्यान रखेगा BTR का इशू 2020 का इशू है जनवरी का और अभी तक इस पे सवाल पूछा नहीं गया है इस बार होच सके तो आ सकता है तो पढ़ लीजेगा क्योंकि नागलेंड के साथ भी कुछ मतलब वहाँ पे कुछ एतिहासिक कदम रखे गए थे जनवरी 2020 में तो Border Territorial Region को तो अच्छे से cover up करके जाएगा साथी साथ इसके साथ जुड़ा रहता है BTC Border Territorial Council तो ये कुछ-कुछ बाते मैं आपको sideways बताते चल रहा हूँ अब इसमें क्या है कि छटा schedule करता है कि Governor is empowered to increase and decrease of the areas of autonomous districts and these areas remains within the executive authority of the state तो Governor के पास इस तरीके के भाई पूरी power है कि वो जो autonomous districts है उनके area को घटा भढ़ा सकते है या फिर उतना ही रख सकते है और साथ ये area जो है executive authority के state में रहता है इसके साथ अब आता है conflict में 5th schedule 5th schedule कहता है कि that deals with the administration and control of schedule areas and schedule tribes in any state except these 4 states कौन से 4 states जो 6th schedule में है at present 5th schedule में कितने state है तो 10 state है कौन कौन से state है मैं आपको बता देता हूँ आप point out करते चलिए आंदर परदेश है 36 गड़ है जहां तक मुझे याद है गुजरात भी है हिमाचल परदेश भी है जारखंड भी है I think MP भी है और महरास्ट है ये तो बिल्कुल है और साथी साथ आपका ओलडीचा है इसके बाद आपका राजस्थान है इसके बाद आपका तेलंगाना है ये सारे जो इलाके है ये सारे जो states हैं ये 5th schedule के अंदर में आते हैं और जो भी कुछ demand है पाँ state oranges में demand की जारे है लेकिन वहाँ अभी तक दिया नहीं गया Act of Parliament और State Legislature don't apply to autonomous states and autonomous regions तो सविधान में सविधान के रहा है संसद में जो भी कानून पारित होंगे या विधाईका में राज्य विधाईका में जो भी कानून पारित होंगे वो इन सब रीजन पे apply नहीं होंगे एक और बात में आपको लगे हाँ तो यहाँ बता देता हूँ यहीं पे सही है यहाँ थोड़ा space है तो क्या है कि यहाँ पे जो autonomous councils बनाई जाते हैं क्या इनकी power मतलब civil court या criminal court जैसी powers है इनके पास तो बिल्कुल है इनके पास civil court वाली भी power है और इनके पास criminal judicial powers भी है तो इन council में जो autonomous councils हैं इनमें इनके पास judicial powers भी है जैसे कि यह लोग village court बना सकते हैं यह इनके पास प्रावधान है they could establish there on village court और साथी साथ अब इनके इसमें जो भी अगर इनके आपने judicial powers दी है तो कि कोई higher authority होगा जिसके साथ यह concern करेंगे तो high court के साथ इनका concern रहता है तो यह भी आप ध्यान रखेगा यह भी बहुत एक important fact है जो कि article 244 clause A में बताया गया है तो सब मैंने आपको पूरा gist मैंने आपको एक तरीके से बता दिया सारे important points बता दिये अगर कोई statement बनता है exam में या कहीं पे भी तो वो इनी में से ही बनेगा तो आप इसको अच्छे से cover up करें और अच्छे से सुने मज़ा आया नहीं है जरू बताएगा comment thread में जरू बताएगा कि आपको session कैसा लगा बड़ी महना से session आपके लिए तयार किये जाते है बहुत समझ आता है बहुत मैनत करनी पड़ती है तब जाके ये session आपके लिए बना पाते है तो आपका love and support ही हमारे लिए motivation है session को like जरू करें share करें positive positive comments करें अपने दोस्तों को भी बताएं किस तरीके के sessions यहां पर available है आईए अपने fact पर हमां आज बात करते है आज का जो हमारा fact है कि एक नया index आया है forecasting group में wind pattern and ventilation index forecast sir यह कैसा index है अरे भाई अब यही index है अब ऐसी index आ रहे हैं क्या करें this index published by ministry of earth and sciences तो यह ministry of earth and sciences का published क्या वाई index है इसी ministry याई मोईएस नहीं कुछ और initiative भी लिया है जैसे मौसा मैप इनों ने बनाया पढ़ लिजेगा कि 4500 city के weather conditions को forecast करते है make doot app बनाया जो कि location देती है crop की, livestock की बहुत सारी और local languages में देती है domini app बनाया गया है developed by IITM for lightning warning तो इस तरीके से जो है यह सारा system इस fact में cover up किया गया है clear चलिए तो यह आज का हमारा session था article 244 clause A पर कैसा लगा ज़रूर बताइएगा अब बारी आती है quiz की देखिए आपके लिए quiz भी आ गया आज जो पढ़ा है उसी पर quiz हम पूछेंगे consider the following statements article 244 clause A allows for creation of autonomous states within the Assam only क्या यह सिर्फ और सिर्फ आसाम के लिए ही applicable है दूसरा tribal people in the state of Kerala and Tamil Nadu are under the fifth schedule of the constitution तो जो tribal people है Kerala के Tamil Nadu के वो fifth schedule में आते हैं कौन सा statement सही है यह आपको जवाब देना है क्या पहला सही है या दूसरा सही है या पहला गलत है दूसरा सही है दोनों सही है दोनों में से कोई भी सही नहीं है चार state चार option आपके पास है समय बिताईए पढ़े धेहां से अपना answer को lock कीजिए comment बिताईए कि क्या आपका answer है फटाफट, फटाफट, फ़ास्ट, फास्ट, आंसर अभी आपको अभी देंगे हम, थोड़ा समय देरें आपको ताकि आप इनको अच्छे से पढ़कर अपना आंसर लॉक कर सकें Ready, आंसर देखें, क्या है इसका आंसर? So it's correct answer is option A पहला option ही बिल्कुल सही है कि article 244 का जो clause A है autonomous state within the assam only के लिए ही दिया जाता है खासकर ध्यान रखेगा ऐसे words पर थोड़ी से confusion रहता है दूसरा tribal people जो मैंने 10 states आपको नाम बता है उसमें ना तो केरल है नहीं तमिल नाडू है तो ये state है ही नहीं ये demand कर रहे है तो ये option हो जाता है ये statement हो जाता है गलत दूसरा गलत होते ही ये दूनों गलत हो जाएंगे तो अब आपको चुनाव करना होगा A और D में and the correct answer is option A here clear है चलिए economic cracker का सांदार कोर्स आठ मई से शुरू हो रहा है आए अपने आपको enroll कीजिए करके दिखाएंगे की spirit रखिए चार बड़े full courses है छे महिने के validity के साथ for any problem just call us on this number PTA के subscription courses भी on है YouTube से भी direct connect कर सकते हैं website से भी connect कर सकते हैं एक महिने के लिए छे महिने के लिए सब के लिए available है enrich content है regular study है और excellent peer group है current affairs की annual compilation आ चुकी है bookstore पे revision time high हो चुका है सभी लोग revise कर रहे हैं तो आप भी जो है अपना revision बना के चलिएगा right ताके जिससे होगा कि आपको भी मदद मिल सके आने वाले exams में इसी तरीके से हम मिलते रहेंगे बढ़ते रहेंगे अगर आपको हमारा यह effort सब कुछ पसंद आ रहा है तो आप हमें इस लिंक पर contribute कर सकते हैं useful current affair content regular updated है जाइए पढ़िए और आप में से जितने शात्र लोग शात्र आए शात्र आए civil services की तैयरी करने की सोच रहें तो प्रिटी गुरुकुल के courses पर विजिट जरूर कीजेगा इसी तरीके से हम मिलते रहेंगे बढ़ते रहेंगे टेल दैंट टेक क्यार नमस्ते चैहिंद